दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे कि PAN card को हमें ऑनलाइन कैसे download करना है। अगर आप सभी को PAN card की कभी भी अकस्मात जरूरत पड़ जाए तो अब आप अपना PAN card online ही download कर सकते हैं और इस PAN card को कहीं पे भी जरूरत है लगाने की तो आप लगा सकते हैं। तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि हमें PAN card को ऑनलाइन कैसे download करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। PAN card को download करने के लिए सबसे पहले तो मैं आप सभी को बता दूं कि India में तीन ऐसे संस्थान हैं जो कि PAN card को बनाते हैं, जिसमें कि पहला तो खुद Income Tax Department हो गया, दूसरा है nsdl और तीसरा है यूटीआई। तो आप सभी को अपना PAN card जिस भी डिपार्टमेंट की तरफ से इशू किया गया है उसी की वेबसाइट से download करना होगा। इसके लिए मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप सभी को तीनों ही संस्थानों के जो लिंक है मैंने दे रखे हैं, आप वहां से क्लिक करके अपना PAN card download कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर जो मेन कंपनियां हैं जिससे मोस्टली जो PAN card इशू किए जाते हैं उनका जो है पूरा ट्यूटोरियल आपको बताने वाला हूं। तो सबसे पहले तो मैं आप सभी को Income Tax Department की नई ई फाइलिंग की वेबसाइट से कैसे PAN card को download करना है उसका प्रोसेस बता देता हूं। तो इसके लिए Income Tax Department की नई ई फाइलिंग की वेबसाइट पे आओगे, यहां पर आप सभी को क्विक लिंक के सेक्शन में एक ऑप्शन दिखेगा इंस्टेंट ई पैन। तो हमें इसी ऑप्शन पे क्लिक करना है। आप सभी के सामने दो ऑप्शन आते हैं जिसमें कि आप यहाँ से एक नया PAN card फ्री में बना सकते हो या फिर PAN card को download करना है तो चेक स्टेटस download पैन का यहाँ पर ऑप्शन दिया गया। तो यहाँ पर हम PAN card को download करने के लिए check status slash download PAN का जो ऑप्शन दिया गया है इस पे हम क्लिक करेंगे और इसके बाद में यहाँ पर हमें अपना आधार नंबर डाल देना है और कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आप सभी के मोबाइल फोन पर एक ओटीपी आएगा जो कि आप सभी के आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा उस पर रिसीव होगा। तो वो ओटीपी यहाँ पर आप सभी को फिल करना है, जिसके बाद में आपको यहाँ पर कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। आप यहाँ पर देखोगे कि आपका जो PAN card है यहाँ पर download करने के लिए ऑप्शन आ चुका है। तो यहाँ पर हम download के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो जैसे आप देखेंगे यहाँ पर हमारा जो PAN card है ये download हो चुका है। यहाँ पर ये पूरा लेटर ही download हुआ है पीडीएफ फॉर्मेट में। अगर आप चाहें तो इसे ही प्रिंट करके कहीं पर भी काम है तो आप लगा सकते हैं। तो यहाँ पर ये जो PAN card है हम इसे download करने के लिए सेव के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। हम इसे कहीं पर भी किसी के साथ में शेयर कर सकते हैं। इसी के साथ में अगर आप सभी लोगों ने nsdl के माध्यम से PAN card को बनाया है तो उसका जो प्रोसेस उसके बता दूं तो आप सभी के सामने कुछ इस तरीके का पोर्टल आएगा। अब यहाँ पर आप सभी को PAN card को download करने के लिए अपना जो pan number है यहाँ पर फिल करना है, आधार नंबर को फिल कर देना है। इसके बाद में यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ का जो मंथ है, ईयर है, यहाँ पर फिल कर देना है। जीएसटी नंबर ऑप्शनल है, इसकी जरूरत नहीं है। टर्म एंड कंडीशन को यहाँ पर एक्सेप्ट कर लेना है और इसके बाद में यहाँ पर ये जो कैप्चा कोड दिखाया गया है इसे सेम वैसे ही फिल कर देना है। तो यहाँ पर सबमिट करने से पहले आप, मैं आप सभी को बता दूं कि आप सभी का PAN card अगर हाल ही में इशू किया गया है, एक महीने के अंदर अगर आप अपने PAN card को यहाँ से download करते हो तो आपको कोई भी चार्जेस देने की जरूरत नहीं होंगे। अगर एक महीने से ऊपर हो गया है PAN card, एक साल दो साल पुराना PAN card आप download कर रहे हो तो उस केस में आप सभी को यहाँ पर एट रुपीज ट्वेंटी सिक्स पैसे का आप सभी को पेमेंट करना होगा। यहाँ पर आप देखोगे बताया गया है। तो यहाँ पर ये पेमेंट हम ऑनलाइन ही कर सकते हैं। तो चलिए सबमिट के ऑप्शन पे हम क्लिक करते हैं।
नेक्स्ट पेज आता है जहां पर आपके PAN card पर जो भी आपकी कम्युनिकेशन की इंफॉर्मेशन दर्ज होगी उसकी कुछ डिटेल्स आप सभी को दिखाई जाती हैं। उसके बाद में आप सभी को अब अपनी आइडेंटिटी को वेरीफाई करना होगा, जिसके लिए आप यहां पर देखेंगे दो मेथड दिए गए हैं, जिसमें कि है मोबाइल या फिर हम ईमेल आईडी पर अपना ओटीपी लेकर के हम यहाँ पर वेरिफिकेशन कर सकते हैं। यहाँ पर हम मोबाइल ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे। इसके बाद में हम जनरेट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। तो इतना करते ही आपको यहाँ पर जो भी मोबाइल नंबर अभी शो कर रहा होगा उस पर एक ओटीपी रिसीव होगा, वो ओटीपी यहाँ पर आप सभी को फिल कर देना है। देन आपको यहाँ पर वैलिडेट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। आपको PAN card को download करने के लिए एक पेज आया है जहां पर continue with paid e PAN download facility का ऑप्शन दिया गया है, तो हम इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर पेमेंट करने के लिए आप पेटीएम और बिलडेस्क पेमेंट गेटवे का इस्तेमाल कर सकते हैं, तो किसी एक का भी सिलेक्शन आपको कर लेना है। इसके बाद में पेज में नीचे की तरफ आना है, I agree के ऑप्शन पे क्लिक करना है, प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और पे कंफर्म के ऑप्शन पे हम क्लिक कर देंगे। इसके बाद में अब यहाँ पर हम credit card, debit card, net banking या फिर भीम यूपीआई वॉलेट के माध्यम से जैसे भी पेमेंट करना है आपको यहाँ पर सिलेक्शन कर लेना है। इसके बाद में आपको यहाँ पर अपनी जो बैंक डिटेल्स हैं फिल कर देना है। देन आपको यहाँ पर मेक पेमेंट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। मेक पेमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करते ही यहाँ पर भी बैंक से एक ओटीपी आएगा, पेमेंट को वेरीफाई करने के लिए फिल कर देंगे। आपका जो पेमेंट है आप देखेंगे यहाँ पर सक्सेसफुली हो जाएगा। इसी के साथ में पेमेंट की जो ट्रांजेक्शन आईडी है वो भी यहाँ पर शो हो गई है। अब यहाँ पर हमें कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पर हमें generate and print payment receipt के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। कि आप यहाँ पर देखेंगे कि जो हमने एट रुपीज का पेमेंट किया है उस पेमेंट की जो स्लिप है यहाँ पर download हो चुकी है। इसी के साथ में आप यहाँ पर देखेंगे कि download ई पैन का जो ये ऑप्शन दिया गया है इसके थ्रू हम अपने PAN card को download कर सकते हैं। तो download करने के लिए इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो अब यहाँ पर आपसे ऑप्शन पूछा जाता है कि आप अपना जो PAN card है पीडीएफ फॉर्मेट में download करना चाहते हैं या फिर आप एक्सएमएल फॉर्मेट में अपना PAN card download करना चाहते हैं। तो अगर आप सभी को प्रिंट करना है तो यहाँ पर ये जो पीडीएफ का ऑप्शन दिया गया है इसे ही हमें सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारा जो PAN card है वो सक्सेसफुली download हो चुका है। अब इस PAN card को अगर हम ओपन करेंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे कि हमसे पासवर्ड मांगा जा रहा है। तो यहाँ पर पासवर्ड के सेक्शन में आप सभी को अपनी जो डेट ऑफ बर्थ है वही फिल करना है विदाउट कोई सिंबल के, और सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर भी आप देखेंगे कि हमारा जो पैन लेटर है वो सक्सेसफुली जनरेट हो चुका है। ये जो PAN card है ये भी पूरी तरीके से डिजिटल वैलिड है। आप देखेंगे नीचे जो हमारा फिजिकल PAN card जैसे घर पे आता है सेम उसी तरीके का यहाँ पर भी कार्ड दिया गया है। चाहे तो हम इसे लेमिनेट करके भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बाकी पीवीसी PAN card अगर आप मंगाना चाहें तो वो भी आप अपने घर के पते पर पचास रुपए का पेमेंट करके खुद प्रिंट करके इनके माध्यम से मंगा सकते हैं। तो आशा करता हूं आज का जो वीडियो है आप सभी को काफी पसंद आया होगा। इस तरीके से आप सभी का PAN card जिस भी डिपार्टमेंट की तरफ से इशू किया गया है आप घर बैठे ही download कर सकते हैं। इस वीडियो को अपने Friends और फैमिली में शेयर करिएगा। आप सभी के मन में कोई भी सवाल है, किसी भी तरीके का सुझाव तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। हम मिलते हैं अपने नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।